हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माई चैनल एक्जाम इश्टोर दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं यूपी ट्रिपल सी वीडियो का जो री एक्जाम होने वाले हैं उसमें करेंट अफेर्स कहां से पूछा जाने वाला है यह आपके सामने बुक दिख रहा होगा यूथ कंपर्टिशन टाइम का जिसमें राष्टी अंतराष्टी पूरा विस्तार से मतलब टॉपिक वाई जिया हुआ जीतने भी आपके करेंट अफेर्स हैं और बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट दिया गया है इसको हम लोग बैतरीन तरीके से रीड करने वाले है तो गाइस देर नहीं करते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर दे वीडियों स्टाट करते हैं, let's start it तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जागा सबसे पहले जो है, हम लोग राश्टी का यहाँ पर करने वाले हैं तो पहला question आपके screen को उपर आ चुका है इसमें पूछा जा रहा है, अप्रेल 2023 में सौराष्ट तमिल संगम का आयूजन कहां पर किया गया था guys मैं इसमें direct आपको option बताऊंगा तो इसका सही जो आप क्या होजए, गुजरात में किया गया था यानि सौराष्ट तमिल संगम कहां पर किया गया था, गुजरात में कब आयूजन की अउदी थी, तो 17-26 अप्रेल 2023 को और आयूजन अस्थल क्या रहा है, तो गुजरात का सोमनात द्वार का एवं स्टेचू आफ यूनिटी, ठीक है ये सारे जो हैं important point है, जो मैंने आपको बता दिया आगे बढ़ते हैं second question में, और इसमें पूछा जा रहा है अप्रेल 2023 में संगठन से समरिद्धी किसी ग्रामीड महिला को पीछे नहीं छोड़ना अभियान किसके द्वारा शुभारम किया गया है तो right answer क्या हुज़ेगा B option, ठीक है संगठन से समरिद्धी किसी ग्रामीड महिला को पीछे नहीं छोड़ना है अभियान का सुभारम किसके द्वारा किया गया है तो दीन द्याल अंतोध ही हो जनानी यानि राष्टी ग्रामीड आजीव का मिशन के द्वारा जो है यह स्टार्ट किया गया है, ठीक है आगे बढ़ते हैं अब इसमें जाता आप डिटेल से जाएंगे तो आप लोग देख लिजेगे, पीडियाफ आपको सेंड कर दिये जगा ठीक है, बात करते हैं थर्ड कोर्शन में पूछा जा रहा है अप्रेल दो हजार तेईस में केंदरी ग्री एवं शहकारिता मंतरी अमित सा ने वाइबरेंट विलेज प्रोग्राम का सुबारम कहां पे किया है तो राइट अंसर क्या हो जाएगा अरुनांचल प्रदेश में कीवी थू की वास ठीक है तो कौन सा यूज नहीं स्टाट किया इन्होंने वाइबरेंट विलेज प्रोग्राम ठीक है याद रहेगा आपको वाइबरेंट विलेज प्रोग्राम का सुबारम कहां पे किया गया है तो की विवी थू अरुनांचल प्रदेश में ठीक है और किसके द्वारा किया गया ये भी आपको तो केंद्री ग्री एवं सहकारिता मंत्री अमित सा के द्वारा आगे यहाँ पर फूर्द कोश्चन में आपसे पूचा जा रहा है कि अप्रेल दो हजार पाइस में भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नए दल को राष्टी दल का दरजा प्रदान किया गया है तो सही आप्सन क्या हो जाएगा आम आदमी पार्टी ठीक है यानि आम आदमी आपसे पूचा जासकता है कि बरतमान में कितनी राष्टी पार्टी यह रास्टी दल है?」 तो कुए ने टोटल चॉसरा हो जाएगा भारती प्रदा स्वांग पार्टी,34 निट्रथ धारी आदमी पार्टी यह जो है छे पार्टियां है जिनको राष्टी दल का दरज़ा प्रदान किया गया है और इसमें से किसको आटाया गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आप से एक्जाम में पूछा जा सकता है ठीक है तो यह देखिए भारत निर्वाचन आयोग ने अखिल भारती त्रिनमुल कॉंग्रेस यानि AITMC और भारती कम्मुनिस्ट पार्टी CPI तता राष्टवादी कॉंग्रेस NCP से राष्टी दल का दरज़ा वापस ले लिया है तो यह आपको याद रखना है ठीक है वरतवावन में कितने नेशनल पार्टी हैं तो 6 हैं छोओं का नाम आपको याद होने चाहिए आगे बढ़ते हैं फिफ्ट कोर्शन में आपसे पूछा जा रहा है अप्रेल 2022 में जारी किये गए राज्य उर्जय दच्छता सूचकांग 2021 में सिर्शस्थान किस राज्य का रहा है तो किस का रहा है तो करनाटक का किस में राज्य उर्जय दच्छता सूचकांग में किस श्टेट का राज्य जो है किस श्टेट को जो है सर्व प्रथम रखा गया है तो किसको रखा गया है सिर्शस्थान पे तो याद रखी है करनाटक है अब बात किया जाए उत्तर प्रदेश किसमे है यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे फ्रंट रनर पे कौन है यह आप से पूछा जासा है फ्रंट रनर पे कौन कौन से है करनाटक है आंद प्रदेश है केरल, राजस्थान और तेलंगना अचीवर में कौन से हैं? जिसके अंक जैसे 60 से अधिक थे उनको फ्रंट रनर में जिनका जो है अंक 50 से 60 के बीच में वो कहां कहां पे हैं तो अचीवर में जैसे अशम हो गया हरियाडा, महराष्ट पंजाब, वहीं कंटेंडर की बात किया जाए, जिसकी कितनी अंक है 30 से लेके साढ़े उन्चास तक ठीक है, यानि उन्चास पॉइंट पाइब तक जो है, जिनकी रैंक, उसी में आपका उत्तर प्रदेश भी सामिल ले, ठीक है यह आपको ध्यानवे रखना है और 30 से जीतने भी कम है, वह एस्पेरेंट में है बस इससे यही कोश्चन बनेगा आगे हम लोग बढ़ते हैं, नेक्स्ट कोश्चन के तरफ यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश का बता भी रहा है अंक उत्तर प्रदेश ने 49 अंक प्राप्त किया है तथा वह कंटेंडर स्रेंड़ी में सामिल लई आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है इसको आपको ध्यान में रखना है, उत्तर प्रदेश ठीक है उत्तर प्रदेश को आपको ध्यान में रखना है इसका अंक और सिर्शस्थान किसमें पार यह मतलब जो है किसमें है उन्चस 49 तो राज उर्जा दच्छता सूच का अंक में ठीक है आगे बात करते हैं 6 कोशन में अप्रेल 2023 में इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2023 जारी की गई है और इस रिपोर्ट में बड़े राज्यों की स्रेणी में सिर्शस्थान किस राज ने प्राप्त किया है तो भी करनाटक ने किस ने प्राप्त किया है करनाटक ने इसको आपको याद रखना है इसका कौन सा एडिशन था तो ये तिरती एडिशन था ठीक है जारी करता को ने टाटा ट्रस्ट यानि सेंटर फॉर सोसल जस्टिस कॉमन कॉज और कॉमन विल्थ हुमन राइट इनिशेटिव के सहयोग से द यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि बड़े राज्यों में सिर्स अस्थान कौन था करनाटक था जिसके पॉइंट कितने से 6.38 वहीं बड़े राज्यों में अंतिम अस्थान प्राप्त करता कौन है तो यूपी अपना उत्तर प्रदेश कितना है 3.78 यह आपको याद साधा नहीं पूछे अugenण बड़े राज्यों में फिर्स तीन राज्य पूछा जाए तो कौन ओजाएंगायों करनाटक तमिलनाडू और ति लंगान यह एक चोते राज्यों की अगर स्रेंड़ी सिर्स में पूछा जाए तो कौन है सिक्किम है और छोटे राजु में सबसे लाष्ट का पूछा जाए अंतिम तो कौन है गोवा है ये आपको याद रखना है ठीक है गाइस उम्मीद करता हूँ सारे पॉइंट किलियर हो गए होंगे शेवेंध कोश्चन के तरफ आगे बढ़ते हैं और इसमें आपसे पूछा जा रहा है दोजार तेईस में नागा लेंड विधान सवा चुनाओ परणामों में सबसे अधिक सीटे किस दल ने प्राप्त की है तो किस ने प्राप्त की है यहाँ पर आपको ए ओप्सन देखने को मिल जाएगा नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेशिव परणामों में यहाँ सीटों की इकुल संक्या पूछा जा सकता है नागा लेंड में कितनी है 60 है याद रखिएगा 60 है ठीक है और कितनी इसने सीटे प्राप्त की है 25 सीटे प्राप्त की है और यह भी सबसे जाए कि अनुसूची जनजातियों के लिए जो है जो शिडूल ट्राइब्स होते हैं ठीक है उनके लिए सबसे ज्यादा सीटे कहां पर है तो 59 सीटे कहां पर नागा लेंड में इसको आपको याद रखना है आगे हम लोग बढ़ते हैं गाइस एट्थ कोर्शन में और आप अठीक को इंप आगे हें आपको इंपोर्टन और तो निस्टव परटी को कि इसको नेशनल पीपूल्स पारटी यानि मेगाले राजी के जो भिधान सब्सब्स चुना हुआ है उसमें सबसे अधिंशनल पीपूल्स पार्टी यह आपको याद रखने है कितनीशी अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चन के तरफ ठीक है और यहां पर देख सकते हैं कौन दूसर जो है वहां के मुख्यमंत्री बने हैं तो कौन बने कौन राड संगमा यानि साथ मार्च 2030 को कौन राड के शंगमा ने लगतार दूसरी बार मेगाले के मुख्यमंत्री पगत की शपत लिए तो इसको आपको याद रखना है और यह नेशनल पिपूल पार्टी है नाइन्थ कोश्चन के तरफ आगे बढ़ते हैं पूछा जा रहा है कि 2023 में नई दिल्ली में रायसीना डैलोग का आयोजन किया गया है और इस संबेलन में मुख्य जो है अती थी क कौन है इसको पढ़ लिजे जिया जिर्यो मेलीनी ठीक है मेलोनी है आप सिर्फ मेलोनी याद कर लिजे मेलोनी ठीक है जिया जिर्या मेलोनी इसको याद कर लिए जिया जिर्या मेलोनी ठीक है तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बी ओप्सन किस में आई थी रायसीना डै होता है 2016 में इसके ठेक है तो इटली की प्रधान मंत्रियें कौन मेलोनी जो हैं वो क्या है इटली की प्रधान मंत्रियें याद रखिएगा 10th question इसका theme important है यह याद करिएगा क्या है provocation uncertainty turbulence ठेक है यानि lighthouse in the tempest यह इसकी theme है इसको एक बार दियान रखिएगा 10th question में आपसे पूचा जा रहा है 2023 में तिरपूरा विधान सभा के चुनाओ परणाम जारी किये गये हैं और इस विधान सभा चुनाओ में भारती जनता पार्टी ने कितने सीटे प्राप्त की हैं तिरपूरा विधान तो आगे बढ़ते हैं और देख सकते हैं कि कौन तिरपूरा के मुख्यमंत्री के पद सपत लिए हैं तो 8 मार्च 2023 को भाजपा नेता मडिक साहा ने दूसरी बार तिरपूरा के मुख्यमंत्री के पद की सपत लिए हैं बात करते हैं 11 कोस्टेन में पूछा जा रहा है मार्ज 2023 में उच्चतम नियाले यानि सुप्रीम कोट त्वारा दिये गया निर्ड़ाई का अनुसार मुख्य निर्वाचन आयुक्तेवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति के लिए संगठित समीती कौन से सामिल न नहीं होंगे मुख्य निर्वाचन आयुक्तेवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति के संदर्म में उच्चतम न्याले का निर्ड़ाय आया है ठीक है क्या निर्ड़ाय आया है कि नियुक्ति के लिए गठी समीती में कौन सामिल नहीं होगा तो ग्रिया मंत्री यह आपको याद रखना है कौन ग्रियमंत्री ठीक है यह साप आपको समझ में आ गया होगा है आगे हम लोग बढ़ते हैं 12th question में पूछा जा रहा है वेरी वेरी important है अगर आप UP का exam देने जा रहे हैं तो कि मार्च 2023 में प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी ने कहाँ पर विशो के सबसे लंबे पलेटफॉर्म का उद्गाटन किया है पहले आपका था गोरखपूर लेकिन अब जो है यह बदल चुका है करनाटक का हूबली धारवाड है यानि B option बिलकुल करेक्ट है आपको याद रखना है ठीक है पहले जो था आपका गोरखपूर था लेकिन अब जो है यह उससे भी बड़ा railway station कहाँ पर हो गया हूबली धारवाड में B option बिलकुल करेक्ट है और इसके आने के चांसे ज़्यादा है तो बिस्व के सबसे लंबे railway platform का उद्गाटन किसके दोवारा किया गया है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी के दोवारा और कहाँ पर है हुबली धारवाड करनाटक में ठीक है station platform का नाम क्या है ये भी आपसे पूचा जा सकता है जैसे अभी हाल में PCS का एक्जाम हुआ है उसमें आपसे पूचा गया था कि नाचो नाचो जो नाटू नाटू शाओंग है उसके संगीत कार कौन है ठीक है तो सबी लोगों ने बस उसके डारेक्टर SS राज मोहली को जाना तो उसी पर टिक कर दिया है तो इसलिए आपको ये भी जाना है कि उसके उद्गाटन करता कौन है और उसके अस्थल कहां पर है और रेलवे प्लेटफॉर्म का नाम क्या है तो ये आपको याद रखना क्या है सिद्धरूध्धा स्वामी जी हुबली स्टेशन ठीक है ये है और प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है तो लगबग 1.5 किलो मीटर आप लोग इसको 1507 मीटर कह सकते हैं या फिर 1.5 किलो मीटर तो ये आपको याद रखना है और गोरखपूर के रेलवे की लंबाई कितनी है तो ये लगबग 1306 यानि मतलब 1 किलो मीटर 300 मीटर ठीक है यानि 1300 मीटर है टोटल आप समझ सकते हैं 1366 है तो इसको आप कह सकते हैं ये तो विश्व का सबसे पहले लंबा था लेकिन अब ये दूसरा हो गया बात करते हैं 2023 में भारत का पहला सविधान साच्छर जीला किसे गोसित किया गया ये भी important है केरल का कोलम है कौन सा है गाइस केरल का कोलम जो है वो क्या है भारत का पहला सविधान साच्छर जीला गोसित किया गया है कोलम जीला ठीक है तो केरल के मुख्यमंतरी कोन है पीना राई वीजियन? कौन है? पीना राई वीजियन भारत के पहला सवाइधान साच्छीला कॉन है केरल का कोल्लम है? याद रखियेगाँ ये कोल्लम क्या है? डिष्टिक है और इसको आपको याद रखने हैं Next Question 14 में आपसे पूछा जाए रहा है तो केरल राजी को गोशित किया गया है आगे बढ़ते हैं 14 कोस्चन हो चुगे हैं 15 में पूछ रहा है मार्च 2023 में यूरोपी आयोग ने किस भारती उत्पाद को सनरचित भोगवलिक संकेत दरजा प्रदान किया है तो किसको कांगड़ा चाय को किसको कांगड़ा चाय भारती उत्पाद को यूरोपी आयोग का सनरचित भोगवलिक संकेत का दरजा किसे मिला है कांगड़ा चाय को यह आपको याद रखना है ठीक है कांगड़ा चाय हीमाचल परदेश के कांगड़ा जीले में उगाई जाती है सिक्स्टिन कोश्चन में पूचा जा रहा है 31 मर्च 2023 को कुल कितने उत्पादकों को जी आई टेक प्रदान किया गया है तो यह आपको बताना है तो कितने को प्रदान किया गया है तो 33 को 33 को जो है उत्पादकों को जो है जी आई टेक प्रदान किया गया है और यह प्रदान करता कौन होता है उद्दोग समवर्धन और आंतरिक बैपार बीभाग अब यहां से देखिए उत्तर प्रदेश में किस किस को जो है जी आई टेक प्राप्त हुआ है यह आपको शाथ में याद भी रखना है जैसे कि बनारस पान कौन सा हो गया बनारसी पान आप लोगों ने सुना होगा है खाई के पान बनारस वाला जो जो पान खाते हैं एक बार कमेंट वाक्स में जरूर बताईएगा कि कैसा लगता है आपको रामनगर का भंटा जो है हम लोग किया भंटा भी बोला जाता है इसी को बैगन भी बोलते है ठीक है तो रामनगर भंटा नहीं कहते हैं इसका आँख एकदम भंटा जैसा है तो रामनगर भंटा हो गया बनारस का लंगड़ा आम कौन से हो गया बनारस का लंगड़ा आम और हा आत्रस का हींग है आदम चीनी चावल इसको भी जी आई टेग और अली गड़ किसके लिए ताला के लिए जो इसको जी आई टेग और प्रताप गड़ का आमला हो गया नगीना लकडी का सिल्फ हो गया और बखीरा के पीतल के बरतन कहां के बखीरा के पीतल के बरतन और बांद किया जाए बिहार का तो मर्चा चावल देख सकते हैं न मर्चा और चावल यही मर्चा चावल आपको ज्याद देखनेक जरूरत नहीं अगर आपको याद है तो अच्छी बात है क्योंकि आप एक यूमन है रोबोट तो है नहीं कि सारा चीज़ याद कर सकते हैं स्वारी जो है यहां पर जिस जो हम बात करें तमिल्नाडू को छही नहीं गिया गया गया है लगबग 11 दिया गया है उत्तर प्रदेश में भी दस ही ते यहां पर 11 ठीक है जम्मू कस्मीर का भी देख लिज़े महत्पूर्ट तत्थ हो क्या है इसको आपको द्यान में रखना ह भारत में जी आई टेक पंजीकरण यानी रजिस्टेशन का बिन में बस्तूओ के भागोलिक संकेत तक अधिनियम 1999 के तहत किया जाता है ठीक है इसको आपको याद रखना है कोश्चन पूछ रहा है 2023 में छेतरी भासा में निर्ड़े प्रकासित करने वाला देश का पहला उच्छे नयाले कौन सा है तो ये भी कौन सा है केरल है केरल उच्छे नयाले इंपोर्टेंट है केरल तो हमेशा आपके लिए समझ सकते हैं कि छेतरी भासा जो वहां का लोकल निर्ड़े प्रकासित करने वाला देश का पहला उच्छे नयाले कोन है तो केरल है कोन है केरल ठीक है तो इसको आपको याद रखना केरल की छेतरी भासा क्या है मले आलम है क्या है मले आलम इसको आपको याद रखना है केरल की छेतरी भासा है मले आलम मले आलम 18 कोश्चन के लागू करने वाला देश का पहला आकांची जीला बन गया है तो कौन सा है गाईच विदीशा विदीशा कहां पर मद्ध्रदेश में तो इसको आपको याद रखना है फाइब जी तकनीकी लागू करने वाला देश का पहला आकांची जीला को ने विदीशा यह आपके लिए बहुत ही ज्यादा important है, अब यहां पर देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश के कुल कितने जिले सामिल हैं, यह आपके लिए ज्यादा important है, उत्तर प्रदेश के कुल 8 आकांची जिले हैं, जिन में कौन-कौन से हो जाएगा, बाहराईच, बलरामपूर, चंदाउली, चित्रकूट, फतेपूर, स्रावस्ति, सिदार्त नगर और सोन भद्र क्या हैं इसमें सामिल है 19 कोस्चन में पूछा जाय रहा है जनवरी 2023 में कौन सा जीला अपने सभी जनजाती लोगों को बुनियादी दस्तावेश प्रदान करने वाला देश का पहला जीला बन गया है तो कौन सा हो जाएगा केरल का वायनाड कौन सा हो जाएगा केरल का वायनाड सबी जन जाती लोगों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला देश का पहला जीला कौन से हो जाएगा तो ये भी याद रखिएगा केरल का वायनाड ठीक है ये भी आपके लिए इंपोर्टेंट है क्या क्या प्रदान किये गए हैं तो यहां पे आप देखिए गाई आधार कार्ड रासन कार्ड चुनाओ पैचान पत्र जन परमार्पत्र मृत्यू परमार्पंत बैंक खाता स्वास्त बीमा आदी ट्वेंटी कोशन पूच रहे हैं 2023 में 26 वे राष्टी युवा मौसो का आयूजन कहां पे किया गया है तो यही करनाटक हुबली जो सबसे बड़ा लंबा प्लेट फॉर्म है उसको भी याद रखीगा तो राष्टी युवा मौसो 2023 कहां पे आयूजन किया गया है करनाटक ह हुबली में उद्गातन करता कौन है तो बारत के प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं और यह देखिए स्वामी विगया का राष्टी युवा दिवस किया गया है आगे हम लोग 21 में बात कर से हैं किस देश के राष्टपति को गरतंत्र दिवस समारो 2023 के औसर पर मुख अतीति को रूप में हम लोग ने आमंत्रित किया तो मिस्र के याद रखी या मिस्र के ठीक है जिसको इजीप्ट आप लोग बोलते हैं उनके प्रेशिडेंट को जो है हम लोग रिपब्लिक डे यानि गरतंत्र दिवस समारो पे मुख्य यानि चीफ गेस्ट के रूप में आ हम लोग आमंत्रित किये थे अब यहां पर अगर आपसे और पीछे पूछे तो आप लोग और पीछे भी जा सकते हैं लेकिन बस इत्ता बहुत है मुख्य तीति आपसे पूचा जाएगा बाकी यहां 2022 में देखेंगे तो इसके में दिखाया है 2020 में गरतंद ब्राजील के र लंबे रीवर क्रूज एमवी गंगा विलास को जंडी दिखा कर रवाना किया है तो कहां पर वारानसी कहां पर भाई वारानसी याद रखिएगा विश्व का सबसे लंबा रीवर क्रूज एमवी गंगा विलास जो है कहां से हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया है तो य यह यात्रा समाथ्ती कहाँ पर होगी तो असम के डिगरू गड जो ए बोगी विल वहां पर यह ये यात्रा समात्थ होगी यत्रा की अवधि कितने दिन रहेगी 51 डेज इसको आपको याद रहें है टोटल डिस्टेंस कितनी होगी तो 32-100 km कितनी 32-100 km और इसमें कितने अधिक परियाटक अधिक से अधिक जा सकते हैं 36 याद रखे 6 का स्कुआर है आगे हम लोग बात करते हैं 23 question में पूछा जा रहा है 2023 में प्रवासी भारती दिवस सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया है तो इंदोर में कहां पर जो सबसे स्वच सीटी है इंदोर उसको याद रखेगा कि प्रवासी भारती दिवस सम्मेलन आयोजन कहां पर किया गया है तो सत्रवा परवासी भारती दिवस समयलन जो है इंदोर में किया गया है कहां पर इंदोर में जो की मद्य परदेश में है ठीक है इसकी थीम क्या है यह आपको याद रखना है तो डाइस पूरा रिलाइबल पार्टनर्सिफ आफ इंडिया प्रोग्रेस इन अमरित काल यानि अमरित काल में भारत की प्रगति के विश्वसनी भागीदार इसके आयूजन करता कोन है तो बिदेश मंतराले भारत सरकार एवं मध्य परदेश सरकार इसको आपको याद रखना है फौरेन मनिश्टर और जो इंडियन गोर्रमेंटर और मध्य परदेश की जो सरकार है उनक चीफ गेस्ट के रूप में आये थे, अब नेक्स्ट कोश्चन बात किया जाए, और परवासी वारती दिवस हम लोग कम मनाते हैं, तो ये याद रखिये, 9 जनुवरी दू 1915 को जो हो है, महत्मा गाधी दच्छिड फिरका से भारत आये थे, और इसी दिन को चिनित करने के लि ये प्रति वर्स दो वर्स में एक बार आज़े, यानि दो साल पे एक बार किया जाता था, ठीक है, लेकिन 2015 से इसे संसोधित कर दिया गया है, भारती दिवस समय प्रति दो वर्स में एक बार आयोजीत किया जाता था, लेकिन अब 2015 से इसको दो वर्स में एक बार आयोजीत क किया जाएगा ठीक है 24 में पूछा जाए रहा है 2023 के केंद्री मंत्रि मंदल ने राष्टी हरित हाइड्रोजन मिशन क्या है नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को मनजूरी प्रदान किये है और इसमें संबंदित निम्न कत्नों पे आपको विचार करना है तो क्या है प्रति वर्स कम से कम 5 million metric ton की हरित hydrogen उत्पादन छमता का विकास होगा और इससे green house gas उर्सरजन में प्रति वर्स लगबग 50 million metric ton की कतवटी की शंभावना है तो सभी इसके option क्या है करेक्ट है यह आपको याद रखना है ठीक है आगे चलते हैं इसके महत्पुण पॉइंट क्या है यह आपको याद रख लिजिए मिशन के महत्पुण हरित हाइड्रोजन संक्रमण कारिकरम के लिए रणनीतिक हस्त छेप साइट है यानि strategic intervention for green hydrogen transition program इसके अंत्रगत दो बित्ती प्रोसांत बनाए गए एक electrolyzer का घरेलूवी निर्माण दूसरा है हरित हाइड्रोजन का उत्पादन अब green hydrogen हव क्या होता है यह आप लोग पढ़ लीजे नीती गच जो है नीती गच धांचा क्या होता है इसके बारे में आपको बताया गया होगा 25th question में हम लोग बात करते हैं पूछा जा रहा है जन्वरी 2023 में अखिल भारती पिठासीन अधिकारियों का तीरासिवा सम्मेलन कहां पर आयूजित किया गया है तो कहां पर जैपूर में कहां पर किया गया है तो इसको आपको बस याद रखना है कि तीरासिवा अखिल भारत भारती पिठासीन अधिकारी का सम्मेलन कहां पर किया गया है जैपूर में किया गया है और इसके उदगहातन करता कौन थे तो भारत के वाइस फिरेसिडेंट यानि जगदीप धनकड़ थे कौन थे जगदीप धनकड़ 26 में आपसे पूछा जा रहा है 2023 में जल पर राजमंत्रियों के पहले अखिल भारती वार्सिक सम्मेलन वाटर वीजन एट दरेट 2047 का आयूजन कहां पर किया गया था तो भोपाल में किया गया था भारती खाद संरच्छन एवं मानक प्राधिकरन द्वारा फाइफ इस्टार रेटिंग परमाणन के साथ इट राइट इस्टेशन से भी सम्मानित किया गया है इंपोर्टेंट है इसको बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपोर्टेंट है आपकी एकजाम में इसको पूछे जाने के ज्यादा चांसेज है ठीक है तो ये कौन सा है वारांसी केंट रेलवे इस्टेशन कौन सा है वारांसी केंट रेलवे इस्टेशन D option बिल्कुल सही है जो की फाइफ इस्टार रेटिंग प्रमाणन के साथ इट राइस इस्टेशन सम्मान किया गया ठीक है और इसको किसने जो है ये सम्मान प्रदान किया FSSAI ने Food, Safety and Standard Authority of India के दोवारा जो है ये आपको सम्मान जो है इसको दिया गया है अब उसके बाद से जो है यहाँ पर देख सकते आपको याद रखना है ठीक है आगे बढ़ते हैं 28 में पूछा जा रहा है 2023 में राष्टी जिनोम शंपादन इवंपरसिचन नेशनल जिनोम एडिटिंग एन ट्रेनिंग सेंटर कहां पर उद्गाटन किया गया है तो मोहाली में कहां पर मोहाली इसको आपको याद रखना है ठीक है मोहाली कहां पंजाब राष्टी इसके द्वारा जो परिशर में किया गया है तो आज के लिए वस इतना ही रहने देते हैं अब आपको जो है ये कल से पढ़ाया जागा तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बैटे क्या जाइन दोस्तो लव यू आल